मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार आज देश के कई हिस्सों में सूर्य उपासना का महा पर्व छठ मनाये जा रहा है। सूर्य उपासना की प्रमपरा इस बात का प्रमान है कि हमारी संस्कृति हमारी आस्था का प्रकृति से कितना गहरा जुड़ाव है। अभिन हिस्सा है। इसलिए हमें हर परिस्थिती में एक समान भाव रखना चाहिए। छठ मैया की पूजा में भाती भाती के फलों और ठेकुआ का प्रसाद चढ़ाय जाता है। इसका वरत भी किसी कठीन साधना से कम नहीं होता। छठ पूजा की एक और खास बात होती है। इसमें पूजा के लिए जिन वस्तों का इस्तिमाल होता है। उसे समाज के विभिन लोग मिल कर तयार करते हैं। इसमें बांस की बनी टोकरी या सुपली का उपयोग होता है। मिट्टी के दियों का अपना महत्व होता है। इसके जरिये चने की पैदावार करने वाले किसान और बता से बनाने वाले छोटे उद्यमियों का समाज में महत्व स्थापित किया गया है। इनके सहियों के बिना छट की पूजा संपनी नहीं हो सकती। छट का पर्व हमारे जीवन में स्वच्चता के महत्व पर भी जोड़ देता है। इस पर्व के आने पर सामुदाइक स्तर पर सडक, नदी, घाट, पानी के विविन स्रोत सब की सभाई की जाती है। छट का पर्व एक भारत, सरेष्ट भारत का भी उदार है। आज बिहार और पुर्वांचल के लोग, देश के जिस भी कौन में हैं, वहाँ धुम धाम से छट का आयोजन हो रहा है। दिल्ली, मुंबई समेत, महारश के अलग-अलग जिनों और गुजरात के कई हिस्सों में, छट का बड़े पहमाने पर आयोजन होने लगा है। मुझे दियाद है, पहले गुजरात में उतनी छट पुजा नहीं होती थी, लिकिन समय के साथ, आज करीब-करीब पुरे गुजरात में छट पुजा के रंग नजर आने लगे हैं। यह देखकर मुझे भी बहुत खुशी होती है। आज कर हम देखते हैं, विदेशों से भी छट पुजा की कितनी भव्य तस्विरे आती हैं। यानि भारत की समरिद्विरासत, हमारी आस्था दुनिया के कोने कोने में अपनी पहचान बढ़ा रही है। इस महा पर्व में शामिल होने वाले हर आस्थावान को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुब कामना है। मेरे प्यारे देशवासियों, अभी हमने पवीत्र छट पुजा की बात की, भगवान सुरिय की उपासना की बात की। तो क्योंन सुरिय उपासना के साथ साथ, आज हम उनके वर्दान की भी चर्चा करें। भारत के लिए तो सुरिय देव सद्यों से उपासना ही नहीं, जीवन पद्धति के भी केंद्र में रह रहे है। भारत आज अपने परमपारिक अनुभों को आथुनिक विज्ञान से जोड रहा है। तभी आज हम सौर उर्जा से बेली बनाने वाले सबसे बड़े देशों में शामिल हो गए हैं। शौर उर्जा से कैसे हमारे देश के गरीब और मध्यमबर के जीवन में बड़लाव आ रहा हैं। भो भी अध्यान का विशह है। तमिलनाडु में कांची पुरम में एक किसार है। थीरू के एजिलन इन्होंने पी एम कुसुम योजना का लाब लिया और अपने खेत में 10 होर्स पावर का सोलर पंप सेट लग आया। अब उन्हें अपने खेत के लिए बिजली पर कुछ खर्च नहीं करना होता है। खेत में सिचाई के लिए अब वो सरकार की बिजली सप्लाई पर निरभर भी नहीं है। वैसे ही राजस्तान के भरतपूर में पी-म कुसुम योजना के एक और लाभारतिक किसान है कमल जी मेडा। कमल जी ने खेत में सोलर पंप लगाया जिससे उनकी लागत कम हो गई है। लागत कम हुई तो आमर्दी भी बढ़ गई। कमल जी सोलर बिजली से दूसरे कई छोटे उद्योकों को भी जोट रहे हैं। उनके इलाके में लकडी का काम है, गाय के गोबर से बनने वाले उत्पाद हैं। इनमें भी सोलर बिजली का इस्तवाल हो रहा है। वो 10-12 लोगों को रोजगार भी दे रहे हैं। यानि कुसूम योजना से कमल जी ने जो शुरुवात की उसके महक कितने ही लोगों तक पहुँचने लगी हैं। साथियों क्या आप कभी कलपना कर सकते हैं कि आप महेने भर बिजली का उप्योग करें और आपका बिजली बील आने के बजाए आपको बिजली के पैसे मिलें। सौर उर्जाने ये भी कर दिखाया है। आपने कुछ दिन पहले देश के पहले सुर्यग्राम गुजरात के मोधेरा के खूप चर्चा सुनी होगी। मोधेरा सुर्यग्राम के ज्यादातर घर सोलर पावर से बिजली पैदा करने लगे हैं। अब वहां के कई गरों में महिने के आखिर में बिजली का बिल नहीं आ रहा बलकि बिजली से कमाई का चेक आ रहा है। यह होता देख अब देश के बहुत से गाउं के लोग मुझे चिठियां लिकर कह रहे हैं कि उनके गाउं को भी सुर्यग्राम में बढ़ला जाएं। यानि वो दिन दूर नहीं जब भारत में सुर्यग्रामों का निर्मान बहुत बड़ा जनांदोलन बनेगा। और इसकी शुरुवात मोधेरा गाउं के लोग कर ही चुके हैं। आईए मन की बात के सुर्ताओं को भी मोधेरा के लोगों से मिलवाते हैं। हमारे साथ इस समय फोन लाइन पर जुड़े हैं स्रिमान विपिन भाई पटेल। विपिन भाई नमस्ते। देखिए अब तो मोडेरा पुरे देश के लिए एक मोडेल के रूप में चर्चा में आ गया है। लेकिन जब आपको अपने रिष्टेदार परिचीत सब बाते पूछते होंगे तो आप उनको क्या बताते हैं। क्या फाइदा हुआ। लोग हमेरे को पूछते हैं तो हम कहते हैं को हमेरे जो भीज बिल आता था लाइट बिल वो अभी जीरो आ रहा है। और कभी सत्तर रुपे आता हैं पर लेकिन हमेरे पूछत गाव में जो आर्सी परिस्थिती है वो सुधर रही है। याने एक प्रकार से पहले जो बिजली बिल की चिंता थी वो खतम हो गई। अब अपने घर में ही खुदी बिजली का कारखाना के मालिक बन गए। खुद का अपना घर के चट पे बिजली बढ़ रही है। तो क्या ये बढ़लाव जो आया है उसकी गाव के लोगों पर क्या आसर है। मतलब बिजली का बिल भी गया और सुविदा बढ़ गई। जनजर भी गया सर। और सब जब आप आये थे और तो 300 जो उद्गाटन किया। तो इसके बाद तो मोटेरा गाव में 4-5 लग गया सर। और वो जो शेक्रेटरी आये थे सर। जी जी तो वो गाव ठेमस हो गया सर। या ये इनके सेकेटरी जनरल उनकी खुद की इच्छा दी। उन्हों मुझे बड़ा आगरग किया है तो मैं वहाँ जाके देखना चाहता हूँ। चलिए विपिन भाई आपको और आपके गाव के सब लोगों को मेरी तरब से बहुत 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 सुपकामना है और दुनिया आप मैंसे प्रेणा ले और ये सोलार एनरजी का भियान गर-गर चले। ठीक है सर, हम लोगों को बताएंगे कि भी सोलार लगवा हो, आपके पैसे से भी लगवा हो तो बहुत फाइदा है। हाँ, लोगों को समझाईए। चलिए बहुत-बहुत सुपकामना है, धन्यवाद भीया। ठीक सर, ठीक सर, मेरा जीवन दन्यवाद आपसे बात करके। हिंदूतान, कहां-कहां जानेगा मोगा मिला आपको? मुझे राजस्फण में मिला, गांधी नजर में मिला, कठरा काग जो जम्मों है वहाँ-वहाँ-मोक साथ में रहने का बहुत-वहाँ-वहाँ-पर मिल रही थी सर. यह फोज में होने के कारा है आप हिंदी भी बढ़िया बोल रही हो मुझे बताइए मोधेरा में जो इतना बड़ा परिवर्तन आया यह 16 रूप्टॉप प्लांट आपने लगवा दिया जो शुरू में लोग कह रहे होंगे तब तो आपको मन में आया होगा हुगा हम उसका में भी ब्लत था ही नहीं है विलोटे ही नहीं है सब भरमे ला रख्यूं जाती है सर यूज कर रहे हैं हम आपकी वज़े से सर विल ये बात सही है आपने बीजिनी का अधिक्तम उप्योग करने के लिए मन्त बना लिया है बना लिया सर बना लिया अभी हमें कोई दिक्कत ही नहीं है और गाउं के बाकी लोग भी खुश है इसके कारण बहुत बहुत खुश है सर अचाहिए आपके पति देव तो वहां सुरी मंदिर में काम करते हैं तो वहां वो जो लाइट शो हुआ इतना बड़ा इवेंट हुआ और अभी दुनिया भर के महमान आ रहे हैं दुनिया वर के फॉरणर आ सकते हैं अगर आपने वर्ड में प्रसिद्ध कर दिया है हमारे गाउ को तो आपके पति को काम बढ़ गए होगा इतने महमान वहां मंदिर में देखने के लिए आ रहे हैं आप गाव का विकास तो हम सबको मिल करके करना है हाँ हाँ सबंदन करूंगा क्योंकि गाव ने इस योजणा को स्षिकार किया और उनको विश्वास हो गया हाँ हम अपने घर में बिजली बना सकते है 24 गंटे जर अमारे गर में बिजली आती है और हम बहुत खुर से चलिए मेरी आपको बहुत शुपकामना हैं जो पैसे बचे हैं इसका बच्चों के भलाई के लिए उपयोग कीजिए उन पैसों का उपयोग अच्छा हो ताकि आपका जिवन को फायदा हो मेरी आपको बहुत शुपकामना हैं और सब मोधेरा वालों को मेरे नमस्कार साथियों वर्षाबेन और विपिन भाई ने जो बताया है वो पूरे देश के लिए गावों शहरों के लिए एक प्रेड़ना है मोधेरा का ये अनुभव पूरे देश में दोहराया जा सकता है सूर्य की शक्ती अब पैसे भी बचाएगी और आए भी बढ़ाएगी जम्मू किश्मीर के स्रीनगर से एक साती है मंजूर एहमत लैवाल कश्मीर में सर्दियों के कारण बिजली का खर्च काफी होता है इसी कारण मंजूर जी का बिजली का बिल भी 4,000 रुपिय से ज़ादा आता था लेकिन जब से मंजूर जी ने अपने घर पर 16 रूप्ट अप्रांट लगवाया है उनका खर्च आधे से भी कम हो गया है ऐसे ही ओडिशा की एक बेटी कुन्नी देवरी सौर उर्जा को अपने साथ साथ दूसरी महिलाओं के रोजगार का माध्यम बना रही है कुन्नी ओडिशा के केंदुजर जिले के करदापाल गाउं में रहती है तो आदिवासी महिलाओं को सोलर से चलने वाली रिलिंग मशिन पर सिल्की कताई की ट्रेनिंग देती है सोलर मशिन के कारण इन आदिवासी महिलाओं पर बिजली के बिल का बोज नहीं पड़ता और उनके आमद नहीं हो रही है यही तो सुर्यदेव की सौर उर्जा का वर्दान ही तो है वर्दान और प्रसाथ तो जितना विस्तार हो उतना ही अच्छा होता है इसलिए मेरी आप सबसे प्राथना है आप भी इसमें जुडे और दूसरों को भी जोडे मेरे प्यारे देश्वासियों अभी मैं आप से सूरज की बाते कर रहा था अब मेरा ध्यान स्पेस की तरब जा रहा है वो इसलिए क्योंकि हमारा देश सोलर सेक्टर के साथ ही स्पेस सेक्टर में भी कमाल कर रहा है पूरी दुनिया आज भारत की उपलब्धियां देखकर हरान है इसलिए मैंने सोचा मन की बात के स्रोताओं को ये बता कर मैं उनकी भी खुशी बढ़ाओ साथियों अपसे कुछ दिन पहले आपने देखा होगा भारत ने एक साथ 36 सेट्रिलाइट्स को अंत्रिक्ष्म स्थापित किया है दिवाली से ठीक एक दिन पहले मिली ये सफलता एक प्रकार से ये हमारे युवाओं की तरफ से देश को एक स्पेशल दिवाली गिप्ट है इस लॉंचिंग से कश्मीर से कन्याकुमारी और कच्छ से कोहिमा तक पूरे देश में डिजिटल कनेक्टिविटी को और मजबुती मिलेगी इसकी मदद से बेहत दूर दराज के इलाकें भी देश के बाकी हिस्सों से और आसानी से जुड़ जाएंगे देश जब आत्मनिर्वर होता है तो कैसे सफलता की नई उचाई पर पहुंचता जाता है ये इसका भी एक उदारन है आपसे बात करते हुए मुझे वे पुराना समय भी आदा रहा है जब भारत को क्रायोजेनिक रोकेट टेक्नोलोजी देने से मना कर दिया गया था लेकिन भारत के वैज्यानिकों ने ना सिर्फ स्वदेशी टेक्नोलोजी विक्सित की बलकि आज इसकी मदद से एक साथ दरजनों सेटिलाइट्स अंतरिक्ष में भेज रहा है इस लॉंचिंग के साथ भारत ग्लोबल कॉमर्सियल मार्केट में एक मजबूत प्लेयर बनकर उब्रा है इससे अंतरिक्ष के खित्र में भारत के लिए अउस्वरों के नए द्वार भी खुले हैं साथियों विक्सीद भारत का संकलब लेकर चल ढहा हमारा देश सबका प्रयाद से ही अपने लक्षों को प्राप्त कर सकता है भारत में पहले स्पेस सेक्टर सरकारी व्यवस्ताओं के धायरह में ही सिम्ता हुआ था जब यह स्पेस सेक्टर भारत के युगाओं के लिए, भारत के प्राइवेट सेक्टर के लिए खोल दिया गया, तब से इसमें क्रांती कारी परिवर्तन आने लगे हैं, भारतिय इंडिस्ट्री और स्टार्ट अप्स इक्षेत्र में नए-ने इनोवेशन्स और नए-ने टेक् लिए गैर सरकारी कंपनियों को भी अपने पेलोर्स और सेटलाइट लॉंच करने की सुविदा मिल रही हैं, मैं अधिक से अधिक स्टार्ट अप्स और इनोवेटर्स से आग्रह करूंगा, कि वे स्पेस सेक्टर में भारत में बन रहें, इन बड़े अवसरों का पूरा ला आता हैं, तो हमारे मन में गिसी, पीटी, पुरानी, बहुत सरी धानाएं गर कर गई हैं, कई बार हम देखते हैं कि जब स्टूडन्ट पावर की बात होती हैं, तो इसको छात्रसंग चुनाओं से जोड़कर उसका धायरा समित कर दिया जाता है, लेकिन स्टूडन्ट पाव भारत को पावरफुल बनाने का आधार है, आखिर आज जो युवा है, वही तो भारत को 2047 तक लेकर जाएंगे, जब भारत सताब्दी बनाएगा, युवाओं की ये शक्ति, उनकी महनत, उनका पसीना, उनकी प्रतीभा, भारत को उस उंचाई पर लेकर जाएगी, जिसका स जनकल्प देश आज ले रहा है, हमारे आज के युवा, जिस तरह देश के लिए काम कर रहे हैं, नेशन बिल्डिंग में जुड गए हैं, वो देखकर, मैं बहुत भरोसे से भरा हुआ हूँ, जिस तरह हमारे युवा, हैके तोंस में प्राब्लिम सौल करते हैं, रात रात गंटों काम करते हैं, वो बहुत ही प्रेना देने वाला है, बीते वर्षों में हुए, हैकाथोंस ने, देश के लाखों युवाओंने मिलकर, बहुत सारे चेलेंजिस को निप्टाया है, देश को ने सलुशन दिये हैं, साथियों, आपको याद होगा, मैंने लाल के लिए स जय अनुसंधान का आवान किया था, मैंने इस दसक को भारत का टेकेड बनाने की बात भी कही थी, मुझे ये देखकर बहुत अच्छा लगा, इसकी कमान हमारी IIT के स्टूडन्स ने भी समाल ली है, इसी मैंने 14-15 अक्तुबर को सभी 23 IIT अपने इनोवेशन और रिसर्च प मंच पर आए, इस मेले में देश भर से चुनकर आए स्टूडन्स और रिसर्चर्स उन्होंने 75 से अधिक बहतरीन प्रोजेक्स को प्रदर्शित किया, हेल्ट केर, एग्रिकल्चर, रोबोटेक्स, सेमिकंडक्टर्स, 5G कॉन्युकेशन्स ऐसी डेर सारी थिम्स पर ये प्र आपका ध्यान आकर्सित करना चाहता हूं, जैसे IIT भूमनेश्कवर की एक टीम ने नवजात सिचुओं के लिए पोर्टेबल बेंटिलेटर विक्सित किया है, ये बैटरी से चलता है, और इसका उपयोग दूर धराज की एक शेत्रों में आसानी से किया जा सकता है, ये उन टेकनोलोजी हो, 5G हो, हमारे बहुत सारे शात्रों इनसे जुड़ी नई टेकनोलोजी विक्सित करने में जुटे हैं, कई सारी IIT मिलकर एक बहु भाशक प्रोजेक्ट पर भी काम कर रही हैं, जो स्थानिय भाशाओं को सीखने के तरीके को आसान बनाता है, ये प्रोजेक् आस्ट्रिय सिक्षानीती को उन लक्षों को प्राप्ती में भी बहुत मदद करेगा, आपको ये जानकर भी अच्छा लगेगा, कि IIT मडरास और IIT कानपुर ने भारत के स्वदेशी 5G टेस्ट बेड को त्यार करने में अग्रणी भूमी का निभाई है, निश्चित रुप से यह एक शांदार शुरुवात है, मुझे आशा है कि आने वाले समय में इस तरह के कई और प्रयास देखने को मिलेंगे, मुझे यह भी उमीद है कि IIT से प्रेना लेकर दूसरे इंस्टिटूशन भी अनुसंधान एवं विकास से जुड़ी अपनी अक्टिविटीज में तीजी लाएंगे, मेरे प्यारे देशवासियों, परियावरन के प्रती संवेदन सिल्ता हमारे समाज के कण कण में समाहित है और इसे हम अपने चारों और महसूस कर सकते हैं, देश में ऐसे लोगों की कमी नहीं जो परियावरन की रक्षा के लिए अपना जीवन खपा देत हैं, करनाटका के बेंगलूरू में रहने वाले सुरेश कुमार जी से भी हम बहुत कुछ सिख सकते हैं, उनमें प्रक्टूती और परियावरन की रक्षा के लिए गजब के जुनून है, 20 साल पहले उन्होंने शहर के सहकार नगर के एक जंगल को फिर से हरा भरा करने का लेकिन 20 साल पहले लगाये गए वो पौधे, आज 40-40 फिट उचे विशाल काय पेड़ बन चुके हैं, अब इनकी सुन्दरता हर किसी का मन मोह लेती है, इससे वहां रहने वाले लोगों को भी बड़े घर्व की अनुफूती होती है, सुरेश कुमार जी और एक अध्भूत काम भी करते हैं, उन्होंने कंड़ा भाषा और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए सहकार नगर में एक बस सेल्टर भी बनाया है, वो सेंकड़ों लोगों को कंड़ा में लिखी, ब्रार्स प्लेट्स भी बेट कर चुके हैं, इकोलोजी और कल्चर दोनों साथ साथ साथ हैं, साथियों, आज एको फ्रेंडली लिविंग और एको फ्रेंडली प्रोडस को लेकर लोगों में पहले से कहीं अधिक जागरूता दिख रही हैं, मुझे तमिलनाडू के एक ऐसे ही दिल्चस्प प्रयास के बारे में भी जानने का मोखा मिला, ये शांदार प्रयास कोईमठूर के अनाई कट्टी में आदिवसी महलाओं की एक टीम का है, इन महलाओं ने निर्यात के लिए दसजार इको फ्रेंडली टेरा कोटा टीकप्स का निर्मार किया। इन्होंने प्रशिक्षन भी लिया था, इस अध्भूत प्रयास की जितने भी प्रसंसा के जाएं कम है, साथियों त्रिपुरा के कुछ गाउं ने भी बड़ी अच्छी सिख दी है, आप लोगोंने बायो बिलेज तो जरूर सुना हुआ, लेकिन त्रिपुरा के कुछ गाउं बायो बिलेज टू की सिड़ी चड़ गए हैं, बायो बिलेज टू में इस बात पर जोर होता है कि प्राकृतिक आपदाओं से होने वाले नुक्सान को कैसे कम से कम किया जाएं, इसमें विभिन उपायों से लोगों के जीवन स्तर को बहतर बनाने पर पूरा ध्यान दिया ज बायो गेस, बीकिपिंग और बायो फर्टिलाजर इन सब पर पूरा फोकस रहता है, कुल मिलाकर अगर देखें तो जलवायू परिवर्दन के खिलाब भियान को बायो बिलेज टू बहुत मजबूती देने वाला है, मैं देश के अलग-अलग हिस्सों में परियाबरन सवरक रक्षन को लेकर बढ़ रहे हैं, उत्सा को देकर बहुती खुश हूँ, कुछ दिन पहले ही भारत में परियाबरन की रक्षा के लिए समर्पित, मिशन लाइब को भी लॉंच किया गया है, मिशन लाइब का सीधा सितांत है, ऐसी जीवनशाइली, ऐसी लाइब स्टाहिल को बढ़ावा, जो परियाबरन को नुक्सान न पहुंचाए, मेरा आग्रह है कि आप भी मिशन लाइब को जानिये, उसे अपनाने का प्रयास कीजिए, साथियों, कल 31 अक्तुबर को राष्ट्रिय एक तादिवस है, सरदार वल्लभाई पटेल जी की जन्म जन्ति का पुन्य आउसर है, इस दिन देश के कौने कौने में रन फर यूनिटी का आयूजन किया जाता है, ये दोड देश में एक ताके सुत्र को मजबूत करती हैं, हमारे युवाओं को प्रेरित करती हैं, अब से कुछ दिन पहले ऐसी ही भावना हमारे राष्ट्रिय खेलों के दोरान भी देखी है, जुडेगा इंडिया तो जीतेगा इंडिया, इस थीम के साथ राष्ट्रिय खेलों ने जहां एकता का मजबूत संदेश दिया, वहीं भारत की खेल संस्कृति को भी बढ़ावा देने का काम किया है, आपको ये जानकर खुशी होगी, कि हम भारत में राष्ट्र ये खेलों का अब तक का सबसे बड़ा आयोजन था, इसमें 36 खेलों को सामिल किया गया, जिसमें साथ नई और दो सदेशिस परधा, योगाशन और मर्खम भी शामिल रही, गोल्ड मेडल जीतने में सबसे आगे जो तीन टीम है रही, वे हैं सर्विसेस की टीम, माहराष्ट और हरियाना की टीम, इन खेलों में 6 नेशनल डेकोर्ड्स और करीप गरीब, 60 नेशनल गेम्स रेकोर्ड्स भी बने, मैं पदक जितने वाले, नए रिकॉर्ड बनाने वाले, इस खेल प्रतियोगीता में हिस्सा लेने वाले, सभी खिलाडियों को बहुत बहुत बधाई दे मैं इन खेलाडियों के सुनहरे भविष की कामना भी करता हूँ, साथियों मैं उन सभी लोगों की भी रदय से प्रसंसा करना चाहता हूँ, जिनोंने गुजरात में हुए राष्ट्रिय खेलों के सफल आयोजन में अपना योगदान दिया, आपने देखा है कि गुजरात मे तो राष्ट्रिय खेल नवरात्रि के दवरान हुए, इन खेलों के आयोजन से पहले एक बार, तो मेरे मन में भी आया, कि इस समय तो पूरा गुजरात इन उत्सवों में जुटा होता है, तो लोग इन खेलों का आनन कैसे ले पाएंगे, इतनी बड़ी विवस्ता, और दु इस सारे काम गुजरात एक सार कैसे कर लेगा, लेकिन गुजरात के लोगों ने अपने आतिथ्य सत्कार से सभी महमानों को खुश कर दिया, अमदाबाद में नेशनल गेम्स के दोरान, जिस तरह कला, खेल और संस्कृत का संगम हुआ, वह उल्ला से भर देना वारा था, खे जाते थे, उन्होंने गुजराती खाना और नवरात्री के तश्विरे भी सोचल मीडिया पर खूप शेर की, यह देखना हम सभी के लिए बहुत या आनंद दायक था, आखिर कर इस तरह के खेलों से भारत की वीवित संस्कृतियों के बारे में भी पता चलता है, यह एक भा आरत की भावना को भी उतना ही मजबूत करते हैं, मेरे प्यारे देश्वासियों, नवंबर महने में 15 तारीक को हमारा देश जन जातिय गवरों दिवस मनाएगा, आपको याद होगा, देश ने पिछरे साल भगवान बिरसा मुंडा की जन्मजैनती के दिन, आदिवासी वि जीवन काल में अंगरी जी हुकुमत के खिलाब लाखों लोगों को एक जुट कर दिया था, उन्होंने भारत की आजादी और आदिवासी संस्कृति की रक्षा के लिए अपना जीवन बलिदां कर दिया था, ऐसा कितना कुछ है जो हम धरती आबाब बिरसा मुंडा से सीख स साथियों, जब धरती आबाब बिरसा मुंडा की बात आती है, छोटे से उनके जीवन काल के तरब नजर करते हैं, आज भी हम उसमें से बहुत कुछ सिख सकते हैं, और धरती आबा ने तो कहा था, ये धरती हमारी है, हम इसके रक्षक है, उनके इस वाक्य में मात्र भूमी क लिए करत विभावना भी हैं, और परियावरण के लिए हमारे करतवियों का ऐसास भी हैं, उन्होंने हमेसा इस बात पर जोड दिया था कि हमें हमारी आदिवस्य संस्कृति को भूलना नहीं हैं, उससे रत्ती भर भी दूर नहीं जाना है, आज भी हम देश के आदिवस्य मांची के भगवान बिर्स्या मुंडा मीजयम के उद्गार्ण का सोभाई के प्राप्त हुआ था मैं युगाउं से आग्रह करना चाहूंगा कुने जब भी समय मिले वे इसे देखने जरूर जाए मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि एक नमंबर ये परसों मैं गुजरा राजस्तान के बॉर्डर पर मोजूदा मांगर में रहूंगा भारत के स्वतंत्रता संग्राम और हमारी सम्रुद आदिवासी विरासत में मांगर का भावती विशिष्ट स्थान रहा है यहां पर नमंबर 1913 में एक भयानक नर्शंहार हुआ था जिसमें अंग्रेजों ने स इस नर्शंहार में एक हजार से अधिक आदिवासियों को अपनी जान गवानी पड़ी थी इस जन जाती आंदोलन का नेत्रुत गोविन गुरुजी ने किया था जिनका जीवन हर किसी को प्रेलित करने वाला है आज मैं उन सभी आदिवासी सहीदों और गोविन गुरुजी सेनानियों के आदर्शों को जितनी निस्ठा से पालन करेंगे हमारा देश उतनी ही उचाईयों को छूएगा मेरे प्यारे देश वासियों आने वाली 8 नवंबर को गुरु पुरभ है गुरु नानक जी का प्रकाश परव जितना हमारी आस्था के लिए महत्वपुन है उतन ना ही हमें इससे सीखने को भी मिलता है गुरु नानक देव जी ने अपने पूरे जीवन मानवता के लिए प्रकाश परव पिछले कुछ वर्षों में देश ने गुरुओं के प्रकाश को जन जन तक पहुंचाने के लिए अनेकों प्रयास किये हैं हमें गुरु नानक प्रकाश परव देश और विदेश में व्यापक स्तरप्र मनाने का सौभागे मिला था दसकों के इंतजार के बाद करतापूर साहिब कोरिडोर का निर्मान होना भी उत्राही सुखत है कुछ दिन पहले ही मुझे हेमकुन साब के लिए रोक्वे के सरान्यास का भी सौभाग उनके लिए समर्पित रहना है इसी दिन कार्तिक पुर्णीमा का भी है इस दिन हम तीर्थों में नदियों में स्नान करते हैं सेवा और दान करते हैं मैं आप सभी को इन परवों के हार्दिक बधाई देता हूं आने वाले दिनों में कई राज्य अपने राज्य दिवस भी म मनाएगा केरला पिराभी मनाएजाएगा करनाट का राजवत्सो मनाएजाएगा इसी तरह मत पदेश छत्यगर्ट और हर्यान भी अपने राज见 दिवस मनाएगे मैं इन सभी्स के लोगों को सुबकामनाई देता हूँ हमारे सभी राज्यों में एक दूसरे से सीखने की सहयोग करने की और मिलकर काम करने की स्पिरिट जितनी मजबुत होगी देश उतना ही आगे जाएगा मुझे विश्वास है हम इसी भावना से आगे बढ़ेंगे आप सब अपना ठैल रखिए स्वस्त रहिए मन की बात की अगली मुलाकात तक के लिए मुझे हग्या दीजिए नमस्कार धन्यवाद